स्वामी जी, एक लेटर जारी किया गया है जिसमें धमकी भरा लेटर है और आपको टीवी डिबेट में जाने से मना किया है, क्या है पूरा मामला?
ये बेसिक चल तो पिछले साल से रहा है। पिछले साल परशुराम जयंती थी, हम सहारनपुर गए थे, हमको तब भी धमकी मिला था। हमने पुलिस को बताया था तो पुलिस ने कहा हम कार्रवाई कर रहे हैं। एक साल उस बात को बीत गया, कार्रवाई जारी है। अभी एक हफ्ते के अंतराल में दो लेटर आए। पहला एक जो चिट्ठी आया तो बाबा ने सोचा किसी की शरारत होगा, उन्होंने उसको नजरअंदाज किया। अभी जब दूसरा लेटर आया तो उन्हें लगा कि सीरियस है, उन्होंने हमें अवगत कराया। और जब हमें अवगत हुआ तो हमने पंजीकृत कराया मुकदमा, पुलिस में एफआईआर कराया। परंतु कुल मिलाकर के स्थिति वही है कि कार्रवाई जारी है। मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये कार्रवाई किसी अनहोनी का इंतजार कर रही है, और वो भी तब जब प्रदेश में और देश में राष्ट्रवादी सरकार हो। मैं समझ नहीं पा रहा हूं मेरे आश्रम को सुरक्षित और सुरक्षा क्यों नहीं दिया जा रहा। वहां बच्चे खौफ में हैं।
मामला पंजीकृत कराने के बाद भी आपका कहना यह है कि पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की।
नहीं, कार्रवाई का नाम जरूर लेते हैं कि कार्रवाई हो रही है, मगर कार्रवाई हो रही है ऐसा दिखता कुछ नहीं। इसीलिए कल मैंने डीजीपी साहब को, यूपी पुलिस को टैग कर कर एक ट्वीट भी किया। उम्मीद करता हूं कोई सकारात्मक जानकारी या सकारात्मक बात सुनने को मिलेगी, वो लोग पकड़े जाएंगे जो गलत होंगे। और कम से कम मैं इतना जरूर चाहता हूं कि मेरे इस प्रार्थना को, मेरी इस व्यथा को, मेरी इस वेदना को सीएम साहब तक आप लोग जरूर पहुंचाएं। कम से कम सीएम साहब इस चीज को सुने, क्योंकि असुरक्षा क्या होती है वो हमारे प्रदेश के सीएम से ज्यादा कोई नहीं जानता।